वैसे तो 2022 में देश के कई सारे राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने वाले हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश का विधानसभा का चुनाव बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प हो रहा है और लगातार उसमें नई नई कड़ियाँ जुड़ती जा रही हैं और नए नए चौंकाने वाले फैक्टर सामने आ रहे हैं। अभी जिस तरह पिछले 20 अक्टूबर को OP Rajbhar यानी om prakash rajbhar ने Samajwadi Party के मुखिया अखिलेश यादव से मुलाकात की, इसने तमाम लोगों को चौंका कर रख दिया। आइए आपको बताते हैं कि अखिलेश यादव और OP Rajbhar के बीच मुलाकात के क्या मायने हैं। हालांकि इसके मायने कई तरह के निकाले जा रहे हैं, आइए हम आपको उसको तफसील से बताते हैं। जैसा कि आपको पता है कि OP Rajbhar के बारे में कुछ भी प्रिडिक्ट करना मुश्किल होता है, कब वो कहाँ चले जाएं, किसके साथ हाथ मिला लें, किसको उन्हें मटक्का कर दें और किसको दगा दे करके चले जाएं, कुछ भी नहीं कहा जा सकता। अच्छा, यहाँ पर एक सवाल और है कि जब OP Rajbhar ने Samajwadi Party के मुखिया से मुलाकात की तो क्या उनका जो संकल्प भागीदारी मोर्चा है, क्या उसने भी अलायंस किया है Samajwadi Party के साथ, ये भी आपको बताएंगे। दोस्तों, इससे पहले कि हम OP Rajbhar और अखिलेश यादव की मुलाकात की बारीकियां आपको समझाएं, उससे पहले आइए आपको बताते हैं कि दरअसल OP Rajbhar को इतना ज़्यादा वेटेज क्यों दिया जा रहा है। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में कुल चार सौ चार विधानसभा की सीटें हैं, जिसमें से एक सीट एंग्लो इंडियन के लिए रिजर्व है और बाकी चार सौ तीन विधानसभा सीटों पर चुनाव होते हैं। तो चार सौ तीन विधानसभा सीटों पर चुनाव होगा और इसको हम दो हिस्सों में कैटेगराइज कर सकते हैं। एक को हम कह सकते हैं पश्चिमी यूपी और दूसरे को हम कह सकते हैं पूर्वी यूपी। पश्चिमी यूपी में डेढ़ सौ सीटें हैं और पूर्वी यूपी में ढाई सौ सीटें हैं। यहाँ पर हम पश्चिमी यूपी पे थोड़ा सा फोकस करके हम ज़्यादा फोकस पूर्वी यूपी पे करेंगे, क्योंकि बात इस वक्त पूर्वी यूपी की हो रही है। तो दरअसल पश्चिमी यूपी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर डेढ़ सौ सीटों में बीजेपी को बहुत ज़्यादा नुकसान इसलिए हो जाएगा, क्यों? इसलिए कि पश्चिमी यूपी में जो मेरठ, संभल, मुरादाबाद, रामपुर, ये सहारनपुर, इन तमाम का ज़िले लगते हैं, वहाँ पर बीजेपी को बुरी तरीके से नुकसान होने जा रहा है, क्योंकि वो जो पूरा क्षेत्र है वो ज़्यादातर किसानों का क्षेत्र है और आपको पता है कि इस वक्त किसान आंदोलन चरम पर है और किसान पूरी तरीके से बीजेपी के ख़िलाफ़ हैं। तो कह सकते हैं कि वहाँ किसानों की वजह से बीजेपी को नुकसान हो जाएगा। और वहाँ की जो मुख्य पार्टी है आरएलडी, जिसको राष्ट्रीय लोकदल कहते हैं, दरअसल वो मुख्यतः किसानों की पार्टी है। तो कह सकते हैं कि किसानों का वोट आरएलडी को ट्रांसफ़र हो जाएगा और आरएलडी आधिकारिक तौर पर आरएलडी Samajwadi Party के साथ अलायंस में है, तो ये कह सकते हैं कि Samajwadi Party पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अपर हैंड में है। अब आते हैं पूर्वी उत्तर प्रदेश पर। तो पूर्वी उत्तर प्रदेश में ऑलमोस्ट ढाई सौ सीटें हैं और ढाई सौ सीटों पर ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि बीजेपी अपर हैंड में है, यानी बीजेपी का दबदबा है। लेकिन जिस तरीके से अभी हाल ही में घटना हुई और 20 अक्टूबर को Samajwadi Party और OP Rajbhar ने मुलाकात की और हाथ मिलाया, तो ऐसा लगता है ये बीजेपी के लिए ख़तरे की घंटी है। आखिर ये बीजेपी के लिए ख़तरे की घंटी क्यों है, आइए इसी को समझते हैं। अभी तक हमने उत्तर प्रदेश को दो हिस्सों में बांटा था, वेस्ट और ईस्ट, लेकिन आइए इसको और थोड़ा सा क्लोजली समझने के लिए इसको हम उत्तर प्रदेश को चार हिस्सों में बांट देते हैं। एक को हम कहते हैं अवध प्रदेश, दूसरे को कहते हैं पश्चिमी प्रदेश और तीसरे को कहते हैं बुंदेलखंड और चौथे को कहते हैं पूर्वांचल। तो दरअसल इन चारों में से पूर्वांचल एक ऐसा क्षेत्र है जो बीजेपी के लिए कह सकते हैं अपर हैंड था, क्योंकि पूर्वांचल का जो क्षेत्र है वो बीजेपी का गढ़ माना जाता है। दरअसल आपको बता दें कि पूर्वांचल में कुल छब्बीस जिले हैं और यहाँ विधानसभा की एक सौ छप्पन सीटें हैं। अगर दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव के नतीजों पर नज़र डालें तो भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी ने एक सौ छह सीटों पर कब्जा किया था, वहीं Samajwadi Party यानी SP ने अठारह, बसपा ने बारह।
अपना दल को आठ, सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी को यानी SBSP को चार सीटें मिली थी। कांग्रेस को चार और निषाद पार्टी को एक सीट पर कामयाबी मिली थी, जबकि तीन सीटें निर्दलियों के खाते में आई थी। इतना सुनने के बाद आप चौंक गए होंगे कि दरअसल बीजेपी पूर्वांचल में अपर हैंड में थी, लेकिन इस वक्त OP Rajbhar ने जिस तरीके से अखिलेश यादव से मुलाकात की है तो वो बीजेपी के लिए ख़तरे की घंटी है, क्योंकि पूर्वांचल में OP Rajbhar का बहुत बड़ा वर्चस्व है, यानी राजभर समुदाय का पूर्वांचल में एक बड़ा वोट वर्ग है। वो कितना है आइए आपको बताते हैं। आपको बता दें कि पूर्वी उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल क्षेत्र में राजभर की जो संख्या है वो लगभग 18% है। उसमें से ज़्यादातर जो है वो भूमिहीन और मजदूर तबके से ताल्लुक़ रखते हैं। आपको बता दें कि बलिया ज़िले के सेहर और सलीमपुर विधानसभा क्षेत्र में राजभर की संख्या सबसे ज़्यादा है, यानी पैंतीस फ़ीसद इनकी संख्या है। om prakash rajbhar की जो पकड़ है मुख्य रूप से कुछ ज़िलों में है। उसकी अगर हम बात करें तो सबसे पहले हम कह सकते हैं कि गाज़ीपुर, मऊ, वाराणसी, बलिया, महाराजगंज और उसके अलावा श्रावस्ती, अंबेडकर नगर, बहराइच और चंदौली के कुछ हिस्सों में भी राजभर की आबादी बसती है और वहाँ पर राजभर बड़ी संख्या में भूमिका निभाते हैं। इस तरह माना जाता है कि पूर्वी यूपी के लगभग 30 से 40 सीटों पर राजभर प्रभाव डाल सकते हैं। आपको बता दें कि 2017 के विधानसभा चुनाव के दौरान बीजेपी के साथ राजभर के अलायंस था और कुल आठ सीटों पर उन्होंने चुनाव लड़ा था, जिसमें से चार सीटों पर उनको कामयाबी मिली थी। और ख़ुद OP Rajbhar जहूराबाद सीट से विधानसभा का चुनाव लड़े थे और बीएसपी के कैंडिडेट को अठारह हज़ार इक्यासी वोटों से उन्होंने हराया था। अब यहाँ पर सवाल ये उठता है कि आखिर इतना ज़्यादा प्रभाव है, उसके बावजूद भी बीजेपी ने om prakash rajbhar को अपने अलायंस से क्यों जाने दिया? तो उसका सीधा सीधा जवाब यह है कि दरअसल om prakash rajbhar जो थे वो सैफरन पार्टी यानी भगवा पार्टी के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा बोलने लगे थे। और यही नहीं बल्कि उन्होंने एक जगह तो ये भी कह दिया था कि बीजेपी के लोगों को जूतों से मारना चाहिए। तो इस तरह कह सकते हैं ये तलखी बढ़ती चली गई थी और फाइनली बीजेपी ने कहा था let it go, जाने दो इन्हें जहां जा रहे हैं। और कुछ दिनों के बाद बीजेपी ने दोबारा से डोरी डालने शुरू कर दिए थे OP Rajbhar को। आपको याद होगा कि जिस तरीके से स्वतंत्र देव सिंह जो बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष हैं उत्तर प्रदेश के, उनसे किस तरीके से मुलाकात की थी और दयाशंकर जी ने मुलाकात करवाई थी और जब पूरी तरह से बात नहीं बन पाई तो किस तरीके से नैन मटक्का बीजेपी से चल रहा था और Samajwadi पार्टी के साथ आकर के बैकडोर से अलायंस कर लिया। अब यहाँ पर सबसे अहम सवाल यह है कि दरअसल om prakash rajbhar की सिर्फ एक पार्टी है, लेकिन उस एक पार्टी के साथ साथ उनकी कई सारी पार्टियों के साथ अलायंस है, जिसको भागीदारी संकल्प मोर्चा वो कहते थे, और उसमें दस पार्टियाँ शामिल हैं। तो उन दस पार्टियों का क्या होगा? और उसमें ओवैसी की भी पार्टी शामिल है, तो ओवैसी क्या Samajwadi पार्टी के साथ आएंगे? क्योंकि ओवैसी तो Samajwadi पार्टी को पानी पी पी कर गरियाते हैं और उनको बहुत ज़्यादा कोसते हैं, यानी बीजेपी से तो ज़्यादा Samajwadi पार्टी से वो खफा रहते हैं। तो क्या OP Rajbhar के साथ ओवैसी आएंगे ऐसी सूरत में? ये बहुत बड़ा सवाल है। इस पर अभी OP Rajbhar ने पत्ते नहीं खोले हैं। उन्होंने ये कहा है कि 27 अक्टूबर को मऊ में एक बड़ी सी जनसभा रैली होगी और उसमें अखिलेश यादव को मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया गया है और वहां पर वो तमाम जो कभी गठबंधन होगा उसके प्रारूप तय करेंगे और उसमें अपनी तमाम रणनीति बताएंगे और ये भी बताएंगे कि कौन सी पार्टी उनके साथ में आएगी और कौन सी पार्टी नहीं आएगी। तो अभी अभी हमें थोड़ा सा इंतज़ार करना चाहिए, 27 अक्टूबर के बाद ये तमाम पिक्चर पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। आपको बता दें कि सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी की बुनियाद जो रखी गई थी 2002 में रखी गई थी और उसके जो कर्ता धर्ता और सर्वे सर्वा हैं वो OP Rajbhar हैं।
इनका बहुत दिलचस्प इतिहास रहा है, ये किसी के साथ टिक कर बैठते नहीं हैं। हालांकि जब इन्होंने 20 अक्टूबर को मुलाकात की तो इन्होंने भी अपने Twitter हैंडल से और अखिलेश यादव ने भी अपने Twitter हैंडल से उसको ट्वीट किया, video भी ट्वीट किया, फोटो भी ट्वीट किया और उन्होंने कंफर्म ये नहीं लिखा कि गठबंधन हो गया है, बल्कि ये लिखा है कि ये औपचारिक मुलाकात थी। हालांकि एक जगह उन्होंने बीजेपी साफ ज़रूर लिखा है OP Rajbhar ने, लेकिन अंततः उन्होंने इसको औपचारिक मुलाकात बताया है। अब देखते हैं 2022 के चुनाव तक ये औपचारिक मुलाकात और ये गठबंधन का सिलसिला बना रहता है या फिर किसी और मोड़ पर ये कहीं ना कहीं बिखर सकते हैं, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि OP Rajbhar बहुत ही दिलचस्प आदमी हैं, उनका कोई भी भरोसा नहीं है, वो किस पल कौन सा करवट बदलने कुछ भी नहीं कह सकता। ये सिर्फ OP Rajbhar की विशेषता नहीं है, ये ऑलमोस्ट तमाम पॉलिटिकल पार्टियों की और उनके राजनेताओं की विशेषता है, क्योंकि उनकी जो चमड़ी होती है इतनी ज़्यादा मोटी हो चुकी होती है और उनके ऊपर वाटर प्रूफ लगा होता है, उन पर किसी तरह का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। वो आज इसमें होंगे तो इनका गुणगान करने लगेंगे और उसमें होंगे तो उनका गुणगान करने लगेंगे, इसकी बुराई करने लगेंगे। और दरअसल जनता ही मूर्ख है, वो जनता ही इन नेताओं को नहीं समझ पाती है। यही वजह है कि वो पेंडुलम की तरह जनता झूलती है और नेता तो मलाई काटते रहते हैं। दोस्तों, ये तमाम बातें हमने आपको बताई, हमारी कोशिश आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम इसी तरह के वीडियोस आपको बनाकर देते रहते हैं।
Alpha hospital and trauma centre, engineering college चौराहा, सीतापुर रोड, Lucknow.